हाय गाइज, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं Buzz2day Tech। गाइज आज इस वीडियो में मैं आपको एक excel की मैजिक ट्रिक बताऊंगा with the help of formulas. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर बर्थडे के साथ यानी कि आपकी एज के साथ मैजिक करेंगे, यानी कि जस्ट आप अपनी बर्थ डेट यहाँ पर पुट करेंगे और आपको सारी इंफॉर्मेशन ऑटोमेटिकली आ जाएगी कि आप कब पैदा हुए थे, कितने घंटे जी चुके हैं, कितने सेकंड्स जी चुके हैं, कितने मिनट जी चुके हैं, कितने सैटरडे आपकी लाइफ में आ चुके हैं, कितने संडे आपकी लाइफ में आ चुके हैं। एवरीथिंग यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप इस तरीके का Excel Magic परफॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पे Excel में चलते हैं और मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे योर बर्थडे लिखा हुआ है, एक सिंपल टेबल है, ठीक है, जिसको जिसमें आपने यहाँ पे क्वेश्चंस पुटअप किए हैं और यहाँ पे हेडिंग डाली है, यहाँ पे बर्थ डेट डाली है और यहाँ पर फॉर्मूला के हेल्प से यहाँ पर रिजल्ट आपके सामने आ रहा है। कैसे? जैसे सपोज आपकी डेट ऑफ बर्थ है 15 जुलाई, तो यहाँ पे सबसे पहले मंथ हम यहाँ पे एंटर करते हैं पंद्रह जुलाई और ईयर है सपोज 96 और मैंने एंटर बटन प्रेस करा तो यहाँ पर आपके सामने सभी रिजल्ट ऑटोमेटिकली आ गए। आप देख सकते हैं how old are you, 25 years, what week day you are born in the year, what week day you are born in the year, यानी कि कौन सा वीक डे था, संडे था, मंडे था, तो आप सेकंड डे पे पैदा हुए थे। What week are you born in the year, twenty ninth week था आ, पूरे साल का। How many months have you lived, 300 months, ठीक है। डेज 9132 डेज, इतने आवर्स, इतने मिनट्स, इतने सेकंड्स, इतने सैटरडे आ चुके हैं लाइफ में, इतने संडेज आ चुके हैं और इतने वीकेंड्स आ चुके हैं। वीकेंड्स हमने यहाँ पे लिए हैं सैटरडे और संडे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से हमने फॉर्मूले की हेल्प से यहाँ पे इस शीट को जनरेट किया। तो मैं जस्ट यहाँ पे आपको फॉर्मूले बताऊंगा, बाकी शीट आप क्रिएट कर सकते हैं इन्हीं सवालों के साथ, या फिर आप कुछ मॉडिफिकेशन भी कर सकते हैं। फॉर्मूला मैं आपको समझा दूंगा किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, तो आप जस्ट अप्लाई करके इस तरह की शीट, मैजिकल शीट आप क्रिएट कर सकते हैं। कैसे, चलिए शीट 2 में चलते हैं। पूरा माहौल यहाँ पे रेडी है। यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे थोड़ा सा फॉन्ट साइज इंक्रीज कर लेते हैं। या बर्थडे, यहाँ पे आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है। इसका फॉर्मेट आप चेंज कर सकते हैं। राइट क्लिक करेंगे सेल पे, फॉर्मेट फॉर्मेट सेल्स आएगा। देन यहाँ पे डेट सेलेक्ट करेंगे। डेट सेलेक्ट करने के बाद किस तरीके का फॉर्मेट आप चाहते हैं, डेट एंटर करने के बाद यहाँ पे इस तरीके का फॉर्मेट आए वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे सपोज मैं ये सेलेक्ट करता हूँ और एंटर बटन प्रेस कर देता हूँ। अब आपको यहाँ पर डेट डालनी है। जैसे सपोज मैं यहाँ पर डालता हूँ मंथ हो गया 1, डेट हो गई 17 और ईयर हो गया 1990, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 17 जनवरी 1990 आ गया। जस्ट अब आपको इसमें चेंज करना है और यहाँ पे वैल्यू ऑटोमेटिकली चेंज हो जानी चाहिए। तो यहाँ पे हर चीज़ को कैलकुलेट करने के लिए, एज कैलकुलेट करने के लिए, वीक कैलकुलेट करने के लिए हम फॉर्मूले का यूज करेंगे with respect to this date, यानी कि इस डेट के रेस्पेक्ट में हम जो भी चीज़ करेंगे वो कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे रेफरेंस के तौर पे ये डेट मान ली है और हम यहाँ पे अब फॉर्मूला अप्लाई करना चालू करते हैं। तो सबसे पहले एज कैलकुलेट करने के लिए हम यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, is equal to dated if bracket में बी वन कॉमा टुडे ठीक है, टुडे के बाद यहाँ पे bracket start close, then comma double string Y, year calculate करने के लिए वाई, यहाँ पे जो डेटेड इफ फंक्शन है इसका हम यूज लेते हैं दो डेट के बीच डिफरेंस कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है। बाकी बी वन जो है वो आपका ये वाला सेल है, आप देख सकते हैं बी यहाँ पे लिखा हुआ और वन यहाँ पे लिखा हुआ है, दैट मीन कि इस सेल को हम यहाँ पे रिप्रेजेंट कर रहे हैं। टुडे मीन्स आज की डेट के रेस्पेक्ट में हम यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं। एंटर बटन प्रेस कराएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थर्टी वन ईयर्स यहाँ पे आ गया है, यानी कि थर्टी वन इसका आउटपुट यहाँ पे आ गया है। ये जो आप देख रहे हैं ये भी सिंपल टेक्स्ट है, इसमें कोई फॉर्मूला नहीं है, जस्ट हम यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट। यहाँ पे अब आपको कैलकुलेट करना है what week day you are born in the year is equal to, हम वीक डे निकालेंगे किसका, बी वन का, ठीक है। डायरेक्ट आपको कुछ फॉर्मूला नहीं है यहाँ पे, जस्ट वीक डे और आपकी इस डेट का, बी वन में जो डेट है उसका वीक डे निकाल लेंगे, तो यहाँ पे वीक डे आ गया, आप देख सकते हैं फोर, ठीक है। देन आपको निकालना है यहाँ पे क्या, what week are you born in the year, week का नंबर निकालना है, कौन सा वीक था उस दिन। आ, तो यहाँ पे आ, वीक, वीक कैलकुलेट करने के लिए आप यहाँ पे यूज लेंगे वीक नम, देन कौन सी डेट का, ब्रैकेट में बी वन, ठीक है। इस तरीके से आपको सिंपल फॉर्मूला अप्लाई करना है। आगे चलते हैं, यहाँ पे हमें कैलकुलेट करना है how many months have you lived, ठीक है। तो यहाँ पे हमें फिर से मंथ कैलकुलेट करना है, यानी कि डिफरेंस कैलकुलेट करना है कि आज की डेट के और इस डेट के बीच के जितने भी मंथ्स हैं वो कैलकुलेट करने हैं। ईयर कैलकुलेट करने के लिए हमने यहाँ पे फॉर्मूला यूज किया था डेटेड इफ का, तो यहाँ पर भी डेटेड इफ ही यूज लेंगे। डेटेड इफ ब्रैकेट में किसके रेस्पेक्ट में, बी वन कॉमा टुडे, आज तक के लिए हम कैलकुलेट कर रहे हैं टुडे, यहाँ पे bracket start close then comma double string में हम यहाँ पे टाइप करेंगे एम, ठीक है, क्योंकि मंथ यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं, यहाँ पे ईयर कैलकुलेट किया था इसलिए डबल स्ट्रिंग में वाई कैलकुलेट किया था। एंटर बटन प्रेस करेंगे, मंथ कैलकुलेट होके आ गए। Same how many days have you lived, अब हमें डेज कैलकुलेट करने हैं, तो सिंपल सी चीज है, सेम फॉर्मूला रहेगा, डेटेड इफ ब्रैकेट में बी वन के रेस्पेक्ट में हम निकाल रहे हैं, देन कॉमा टुडे, ठीक है, यहाँ पे bracket start close then comma double string में क्या कैलकुलेट कर रहे हैं हम, डेज, तो यहाँ पे आप डी टाइप करेंगे, D for days, M for month, Y for year, ठीक है। तो यहाँ पे हमने डायरेक्ट डी लिख दिया, एंटर बटन प्रेस करा तो यहाँ पे डेज कैलकुलेट होके आ गए हैं, ठीक है। देन अब आपको कैलकुलेट क्या करना है, how many hours have you lived, यानी कि अब आपको निकालना है कितने घंटे आप जी चुके हैं। तो आपको पता है एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं और आपके पास दिन यहाँ पे हैं, तो अगर आप इस दिन को चौबीस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ पे आपके पास टोटल घंटे आ जाएंगे। इज इक्वल टू कौन सा सेल है हमारा, आप देख सकते हैं बी सेवन, बी सेवन को हम मल्टीप्लाई कर देते हैं किससे, ट्वेंटी फोर से, तो हमारे पास घंटे यहाँ पे आ गए, ठीक है। इसी तरीके से आपसे मिनट्स पूछ रहा है, अब आपको पता है, अब आपको पता है एक घंटे में कितने मिनट्स होते हैं, सिक्सटी मिनट्स, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप इसको सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर दें, जितने भी घंटे आप, आप आज तक जी चुके हैं, तो आपके पास टोटल मिनट्स आ जाएंगे। इज इक्वल टू यहाँ पर आप देख सकते हैं बी एंड एट। तो बी एट को आप मल्टीप्लाई करेंगे किससे, 60 से, तो आपके पास टोटल मिनट्स यहाँ पे आ गए। सेम इसी तरीके से how many seconds have you lived, तो आपके पास सेकंड पूछ रहा है, एक मिनट में कितने सेकंड्स होते हैं आपको पता ही होगा, 60 सेकंड्स होते हैं। तो जितने मिनट आप जी चुके हैं उनको आप सेकंड से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो हम यहाँ पे बी नाइन को मल्टीप्लाई कर देते हैं 60 से, तो हमारे पास आउट आउटपुट आ जाएगा। 9 कैसे, बी नाइन कैसे, नाइन्थ रो है और बी आपका सेल है, इसलिए बी नाइन हमने यहाँ पे कैलकुलेट कर दिया। और बी नाइन में हमारे सेकंड, बी नाइन में हमारे यहाँ पे मिनट्स कैलकुलेटेड थे, तो यहाँ पे बी नाइन को हमने 60 से मल्टीप्लाई किया तो यहाँ पे सेकंड्स में आउटपुट आ जाएगा। Okay, how many Saturdays have you had in your life, ठीक है, यानी कि सैटरडे कितने आ चुके हैं आज तक के लाइफ में आपके। अब यहाँ पे फॉर्मूला हम यूज करेंगे is equal to network days dot I N T L का। इस फंक्शन का हम यूज लेते हैं वर्क डेज, हॉलीडेज, वीकेंड्स वगैरह कैलकुलेट करने के लिए दो डेट्स के बीच में, ठीक है। तो यहाँ पर network days dot I N T L हमने लिख दिया, किसके रेस्पेक्ट में हम कैलकुलेट कर रहे हैं, बी वन के रेस्पेक्ट में, जैसे कि आप जानते ही हैं। देन यहाँ पे आप लगाएंगे कॉमा टुडे, टुडे आज तक, और यहाँ पे टुडे के बाद ब्रैकेट स्टार्ट क्लोज करने के बाद कॉमा लगाएंगे। देन यहाँ पे डबल स्ट्रिंग में अब आपको यहाँ पे लिखना है one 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 zero one, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पे सैटरडे कैलकुलेट कर रहे हैं और यहाँ पे मंडे से स्टार्ट होता है, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ठीक है। तो मंडे से स्टार्ट होता है और जिसको हम एक्सक्लूड कर रहे हैं यहाँ पे उसको हम जीरो यहाँ पे लिख देते हैं। तो सैटरडे को हम निकाल रहे हैं, आउटपुट में सैटरडे चाहते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे सैटरडे को जीरो कर दिया है। तो चलिए ब्रैकेट क्लोज करते हैं और एंटर बटन प्रेस करते हैं और यहाँ पर आपके सामने रिजल्ट आ गया। The next is Sunday calculate करते हैं। संडे कैलकुलेट करने के लिए भी सेम फॉर्मूला यूज लेंगे, network days dot dot I N T L किसके रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, बी वन, और आज की डेट तक कैलकुलेट कर रहे हैं। और यहाँ पे ब्रैकेट स्टार्ट क्लोज करेंगे, कॉमा। अब आप जानते होंगे आपको यहाँ पे क्या टाइप करना है, one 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 zero, क्योंकि संडे यहाँ पर बिल्कुल एंड में आ गया है और यहाँ पे वीक में सेवन डेज होते हैं और सेवन जो डे है वो हमने एक्सक्लूड कर लिया है, उसको रिजल्ट में हमें चाहिए, ठीक है। एंटर बटन प्रेस करते हैं, सेम यहाँ पे आ रहा है, how many weekends did you have. Mostly office में सैटरडे संडे वीकेंड होता है, तो हम सैटरडे और संडे को यहाँ पे एक्सक्लूड कर लेंगे, रिजल्ट में चाहते हैं। तो सेम यहाँ पे फॉर्मूला यूज होगा, network days dot I N T L किसके रेस्पेक्ट में निकाल रहे हैं, कॉमा टुडे आज तक निकाल रहे हैं और कॉमा अब आप जानते हैं कि कौन सी वैल्यूज यहाँ पे जीरो होगी, one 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 one, five times one one हो गए, यानी कि मंडे टू फ्राइडे हमने यहाँ पे आ, बाहर निकाल दिए हैं और सैटरडे समय सैटरडे और संडे हमें इंक्लूड करना है तो उनको हम जीरो कर देते हैं, zero zero, then double string and bracket close, enter button press करा तो इतने वीकेंड डेज हमारे पास यहाँ पे आ चुके हैं और आप देख सकते हैं हमारी यहाँ पे कंप्लीट हो गए। अब जस्ट यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई होने के बाद आपको कुछ नहीं करना होता, आपको जस्ट वैल्यू चेंज करनी है। जैसे सपोज आपका बर्थडे आता है फिफ्थ मंथ में, ट्वेल्थ ऑफ मई में नाइनटीन नाइन्टी फोर के बॉर्न है अगर आप, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी वैल्यू चेंज हो गई हैं, यहाँ पे सब चीज़ें ऑटोमेटिकली आ गई है। ये छोटे से फॉर्मूलाज के मैजिक थे, इन फॉर्मूलाज से आप बहुत सारी चीज़ें कैलकुलेट कर सकते हैं। ऑफिस में रोस्टर वगैरह इनकी हेल्प से किए जाते हैं। इनमें से काफ़ी सारे फॉर्मूला दो डेट्स के बीच में जितने भी डेट्स हैं उनको निकालना, वीक डेज निकालना, हॉलीडेज निकालना, ये सब इन फॉर्मूलाज की हेल्प से कैलकुलेट किया जा सकता है। तो excel पे हमने कुछ videos पहले ही बनाए हुए हैं, लोन अमोर्टाइजेशन टेबल वगैरह बनाना, आप उनको भी फॉलो कर सकते हैं। excel पे और भी मैजिकल वीडियो लेके आएंगे, आप वो भी देख सकते हैं जो हमने बना रखे हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।